नमस्कार, स्वागत है आपका ओम शक्ती टीवी में बेल विश्व के कई हिस्सू में पाया जाने वाला ब्रिक्ष है धार्मिक दिश्टी से महत्पून होने के कारण इसे मंदिरों के पास लगाया जाता है हिंदू धर्म में इसे भगवान शिप का रूप ही माना जाता है वो माननेता है कि इसके मूल यानी जड में महादेव का वास है तथा इनके तीन पत्तों को जो एकसाथ होते हैं, उन्हें त्रिदेव का स्वरूप मानते हैं परंदु पांच पत्तों के समूवाले को अधिक शुभ माना जाता है, अताह ये पूजी होता है, धर्म ग्रंथों में भी इसका उलेख मिलता है, इसके पत्ते संयुक्त, विप, तरक, वगंध मुक्त होते हैं, तथा स्वाद में तीखे होते हैं। हम आपको बता दे, बेल ब्रिक्ष के आसपास साप नहीं आते, अगर किशी की सव्यात्रा बिल्व ब्रिक्ष की शाया से होकर गुजरे तो उसका मोक्ष हो जाता है, वायू मंडल में ब्याप्त अशुध्यों को सोखने की शमता सबसे जादा बेल ब्रिक्ष में होती है, चार पांच, छे या साथ पत्तो वाले बेल पत्रक पाने वाला परम भागेशाली और सिब को अपर्ण करने से अनंत गुना फल मिलता है, बेल ब्रिक्ष को काटने से वंश का नास होता है और बेल ब्रिक्ष लगाने से वंश में ब्रिद्धी होती है, सुबह शाम बेल देश दुनिया और धर्म की इसी प्रकार की खबरों के लिए जोड़े रहे हमारे साथ, देखते रहे ओम शक्ती टीवी, लाइक, सब्सक्राइब, शेर एंड कमेंट करना बिल्कुल ना भूले।